Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज का वीडियो वैसे स्टूडेंट के लिए है जिनका बीएससी में मैथ General में है या subsidiary में है। इसके पहले वीडियो में आपको ऑनर्स का पूरा डिटेल में जानकारी मिल चुका है और जो General से है वो सब या subsidiary से है जिनका भी मैथ है तो वो कैसे कहाँ से पढ़ें, क्या करें, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में डिटेल में मिलेगा। तो जिनका भी मैथ है General में या subsidiary है वो इस वीडियो को लास्ट तक देखें और जिनका ऑनर्स है वो प्लेलिस्ट में जाके चेक करें और उनका ऑनर्स का syllabus देख लें। क्योंकि यहाँ पे mathematics के क्लासेस भी स्टार्ट होने वाले हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर लीजिएगा, साथ में शेयर भी कर लीजिएगा। तो आप लोगों को पता ही होगा कि बीएससी जो है वो थ्री ईयर का डिग्री कोर्स होता है और फर्स्ट ईयर में आपको पार्ट वन का ये syllabus है। तो आपको थ्री ईयर में कैसे कैसे पढ़ना होता है ये कुछ ब्रीफ में मैं बता देती हूँ। तो फर्स्ट ईयर में आपको यहाँ पे फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर आपको पढ़ना होता है। फर्स्ट ईयर में जिनका तो General है उस उनका थ्री सब्जेक्ट होता है, पीसीएम या पीसीबी, जो भी आप लोग उसमें से सब कुछ इक्वल पढ़ना रहता है। लेकिन जिनका ऑनर्स है उन्होंने जिन्होंने भी कुछ फिजिक्स या केमिस्ट्री या बायोलॉजी यहाँ पे ऑनर्स लिया है उनका एक subsidiary के रूप में मैथ आ जाता है और जिन्होंने Math Honours लिया है उनका फिजिक्स या केमिस्ट्री subsidiary दोनों रहता है। तो यहाँ पे चलिए, जिनका मैथ subsidiary है या General है उनका यहाँ पे इस वीडियो में डिटेल आपको मिलेगा। तो ये देखिए, आपको फर्स्ट ईयर में आपको जो पेपर होता है ये पेपर वन और पेपर टू, दो पेपर होता है फर्स्ट ईयर में, साथ में सेकेंड ईयर में भी आपका General या subsidiary का दो पेपर होता है, ठीक है, paper one and paper two. फिर आपका थर्ड ईयर में ये जो General और subsidiary है वो नहीं रहता। थर्ड ईयर में आपको ओनली ऑनर्स पेपर का एग्ज़ाम देना रहता है। तो इसीलिए आपको फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में अच्छे से पढ़ना चाहिए ताकि आपका अच्छा मार्क्स आ सके। क्योंकि ये मार्क्स आपका ऑनर्स पेपर में नहीं ऐड होता, इसीलिए आप ऑनर्स पे ज़्यादा फोकस करेंगे। लेकिन मैथ में आप General या subsidiary लिए हैं तो कुछ तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि मैथ ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जिसको आप रट्टा मार के याद कर लें और जल्दी से एग्जाम में लिख के आ जाएं। इसमें बहुत सारे थ्योरम है जो दो पेज तीन पेज में आपको प्रूफ करना पड़ेगा और ये सब कुछ आपको बहुत जल्दी मतलब इस वीडियो पे मिलेगा सब कुछ आपको। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए तो फर्स्ट और सेकेंड पेपर में आपको मेहनत करनी पड़ेगी अगर आप Math Honours में लिए हैं तो, क्योंकि इसमें बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आता या फिर बहुत सारे क्वेश्चन, एक क्वेश्चन बन गया दूसरा क्वेश्चन में डाउट, ऐसा बहुत प्रॉब्लम होता है। तो आप लोग को चलिए हम देखते हैं कि कैसे कैसे क्या क्या पढ़ें। तो थ्री ईयर में आपको फर्स्ट और सेकेंड ईयर में आपको अप्रॉक्स चार पेपर का आपको पढ़ना पड़ेगा मैथ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए subsidiary course divided into two parts, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, पेपर वन और paper two. Be taught in the first year and second year respectively. आपको फर्स्ट ईयर में भी और सेकेंड ईयर दोनों ईयर में आपको mathematics यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा अगर आपका General या subsidiary है तो। फिर चलिए यहाँ पे देखते हैं टाइमिंग कितना देता है हमारा एग्ज़ाम में। तो टाइमिंग आपका थ्री आवर्स रहता है, थ्री आवर्स में आपको पेपर कंप्लीट रख करना पड़ता है। देखिए अदर सब्जेक्ट है तो आप कुछ भी लिख के आगे कुछ नहीं आ रहा है तो कुछ एक्स्ट्रा भी लिख दिए तो उस पर मार्क्स मिल जाता है, लेकिन मैथ में आपको पॉइंट वाइज एकदम डिटेल में अच्छे से बनाना पड़ेगा क्योंकि स्टेप्स पे भी मार्क्स मिलते हैं और आंसर भी आपका सही होना चाहिए। फिर यहाँ पे चलिए टोटल मार्क्स, कितने मार्क्स का एग्ज़ाम होता है, तो यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम होता है। एक पेपर आपका हंड्रेड मार्क्स का होता है, दूसरा पेपर फिर हंड्रेड मार्क्स का होता है, मतलब आपको एक ईयर में दो हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम देना पड़ता है। फिर नेक्स्ट ईयर आपका टू हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम होगा, तो आपका दो ईयर ही ये पढ़ना है। उसके बाद क्वेश्चन का आंसर कैसे देना है, तो यहाँ पे दिया है answer eight question selecting at least one from each group. तो जो भी यहाँ पे ग्रुप दिया हुआ है आपका फाइव ग्रुप दिया हुआ है, जिसमें से आपको यहाँ पे एट क्वेश्चन आपको करना है। तो क्वेश्चन कितना आता है, एट क्वेश्चन, जितना भी क्वेश्चन आए उसमें से एट क्वेश्चन आपको करना है। टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन आपका देता है, जिसमें से यहाँ पे एट क्वेश्चन आपको करना ही पड़ेगा डेफिनेटली अगर आपको हंड्रेड मार्क्स चाहिए तो। और कैसे करेंगे, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन प्रत्येक ग्रुप में से ज़रूर होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप सेट थ्योरी से चार पांच क्वेश्चन कर लिए और नेक्स्ट ग्रुप से आपने मैट्रिसेस से स्किप कर दिया, तो वो नहीं कर सकते आप। आप सेट थ्योरी से भी एक क्वेश्चन करेंगे, अब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा से भी करेंगे, मैट्रिसेस, लीनियर प्रोग्रामिंग, कैलकुलस, जो भी आपका syllabus में है, जो भी यहाँ पे ग्रुप दिया हुआ है, ग्रुप ए, ग्रुप बी, ऐसे ही करके आपका जितना भी ग्रुप दिया है सारे ग्रुप से एटलीस्ट वन क्वेश्चन तो आपको करना पड़ेगा। तो चलिए अब देखते हैं आगे क्या है। तो यहाँ पे अब set theory, group A, group B, group C और ग्रुप डी के साथ साथ ग्रुप ई भी है। तो टोटल आपका कितना फाइव ग्रुप है। तो आप या ये कहाँ से पढ़ सकते हैं, तो यहाँ पे आप हेल्प बुक के लिए यहाँ पे दिया हुआ है कि आप यूनिवर्सिटी के गेस पेपर से आप mathematics पढ़ सकते हैं, लेकिन ओनली गेस पेपर से आपका बीएससी का mathematics कंप्लीट नहीं होगा, क्योंकि मैथ जो होता है ना वो आप रट नहीं सकते और उसके साथ साथ आपको बहुत सारे थ्योरम जो होते हैं जो आपने ट्वेल्थ में बिल्कुल भी नहीं पढ़ा, आप कुछ भी नहीं जानते उसके बारे में, यहाँ पे आपको वो सब कुछ पढ़ना पड़ता है। तो इसीलिए आप कोशिश करेंगे कि आप यूनिवर्सिटी का गेस पेपर लें ही, साथ में प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक और उसके साथ साथ कुछ बुक्स भी ले लें, क्योंकि आपको पिछले वीडियो में जो ऑनर्स का बुक बताया गया है उसी के अकॉर्डिंग आप वो सब बुक्स लेंगे और उसमें से आप अपना टॉपिक टिक करेंगे कि कौन सा टॉपिक आपके syllabus में है और उसको आप पढ़ेंगे, ठीक है। तो बुक सेम रहेगा, उसमें से आप टॉपिक टिक करके उसके बाद उसको पढ़ना पड़ेगा और उसके साथ साथ गेस पेपर तो लेंगे ही आप, उसके साथ साथ क्वेश्चन बैंक भी ले लेंगे, तो आपका हंड्रेड मार्क्स से एक भी मार्क्स कहीं भी नहीं जाने वाला, हंड्रेड में हंड्रेड मार्क्स आ सकता है, क्योंकि मैथ तो ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हंड्रेड में हंड्रेड आता है, क्योंकि इसमें राइटिंग पे आपका नंबर नहीं कटता, आपका साथ में एरर जो होता है स्पेलिंग मिस्टेक्स उस पर भी नंबर नहीं, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स इसमें एक भी नंबर नहीं कटता। आपका यहाँ पे स्टेप्स पे भी मार्क्स मिलता है, साथ में अगर आप पूरे डिटेल में अच्छे से बनाते हैं तो उसका भी मार्क्स आपको मिल जाता है। तो ये बहुत आसान है मार्क्स गेन करना, अगर आपके पास यहाँ पे बढ़िया नॉलेज हो मैथ का तो आप हंड्रेड में हंड्रेड ला सकते हैं। तो चलिए अब थोड़ा सा ये तो सब कुछ ओवरव्यू हो गया, अब इसमें कुछ देखते हैं कि क्वेश्चन कहाँ से आते हैं और कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो ये सब कुछ आपको बता दे रही हूँ। तो क्वेश्चन कहाँ से आते हैं उसके लिए सबसे पहले आपको बता दूँ कि इसमें जो सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन होता है, सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन वो कहाँ से आता है। तो sixty percent question only theory portion से आता है, ठीक है। तो थ्योरी पोर्शन से आपको सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन करना पड़ेगा। उसके साथ साथ यहाँ पे प्रॉब्लम टाइप का क्वेश्चन जो होता है वो आपको फोर्टी परसेंट आता है, ठीक है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए, आप ओनली पास लाना चाहते हैं तो आप थ्योरी पे ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि अगर आपका थ्योरी कंप्लीट होगा तो आप प्रॉब्लम्स भी अच्छे से कर पाएंगे। और प्रॉब्लम्स में आपको सिर्फ फोर्टी परसेंट ही करना है। बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं जो थ्योरी करने के बाद भी नहीं होता है, वो प्रैक्टिस रिक्वायर करता है। तो आप थ्योरी पर ज़्यादा फोकस कीजिए ताकि आप ज़्यादा अच्छा मार्क्स स्कोर करें। तो चलिए अब उसके बाद देखते हैं हम यहाँ पे क्या क्या है। तो syllabus में सबसे पहले है ग्रुप ए। ग्रुप ए में कौन सा चैप्टर है? Set theory and abstract algebra. तो यहाँ पे सेट थ्योरी के लिए आपको लालजी प्रसाद का बुक लेना चाहिए, ठीक है। जो इसके पिछले वीडियो में आपका बुक का वहाँ पे ओवरव्यू आपको बताया गया है, तो आप लोग उस वीडियो से जाके जो Math Honours का है उसमें आप जाके बुक देख लीजिएगा, और उस बुक में ये सारे टॉपिक आप फर्स्ट चैप्टर में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि कौन कौन सा है। तो set theory and abstract algebra, तो ये दोनों आपको चैप्टर से फोर क्वेश्चन आता है। और फोर क्वेश्चन में आपको एटलीस्ट वन क्वेश्चन तो करना ही पड़ेगा इस पोर्शन से। तो आप फोर क्वेश्चन है, अगर सेट थ्योरी तो बहुत हार्ड चैप्टर है, लेकिन यहाँ पे स्टार्टिंग में बहुत इजी लगता है, लेकिन बाद में जाके ये आपको, क्योंकि इसमें लैंग्वेज बहुत ज़्यादा है और ये आपको मगअप नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि आप कोई फिजिक्स है, केमिस्ट्री है जो आप याद कर लेंगे, बायोलॉजी है, तो ऐसा नहीं है। इसमें आपको सब कुछ थ्योरम भी बहुत बड़े बड़े होते हैं, दो पेज तीन पेज के, जो आपको प्रूफ कराया जाएगा। आप चिंता बिल्कुल भी मत कीजिए, आपको इस चैनल पे आपको सब कुछ मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए set theory and abstract algebra में सेट थ्योरी पे आप ज़्यादा फोकस करेंगे, टू क्वेश्चन सेट थ्योरी से आएगा और अब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा में आपका टू क्वेश्चन आएगा। तो टोटल कितने हो गए, फोर क्वेश्चन। और ये दोनों चैप्टर आप अच्छे से कर लेते हैं तो आप यहाँ से फोर चैप्टर कर सकते हैं, फोर क्वेश्चंस कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे देखिए नोट, इसमें टॉपिक्स कौन सा है, तो notation of set and their algebra ये टॉपिक है। उसके बाद कार्टेशियन प्रोडक्ट है। कार्टेशियन प्रोडक्ट चूँकि आसान होता है क्योंकि आप ट्वेल्थ में भी पढ़े होते हैं तो ये आप लोग आसानी से कर लेंगे, लेकिन इसमें कुछ थ्योरम भी है जो आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा और बहुत सारे क्वेश्चन है जो रिपीटेड होते हैं तो वो आप कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे notation of relation and mapping and their classification, उसके बाद इक्विवेलेंस रिलेशन एंड यहाँ पे पार्टीशन ऑफ सेट, ये पार्टीशन ऑफ सेट ये आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, इससे तो एक क्वेश्चन डेफिनेटली आता है। उसके बाद यहाँ पे binary operation, notion of group, sub group और साइकिल ग्रुप एंड यहाँ पे permutation group, elementary concept of ring, उसके बाद integral domain and field with example, ये सारे टॉपिक आपको यहाँ पे लालजी प्रसाद का सेट थ्योरी का बुक लेना चाहिए और उससे करना चाहिए। उसके बाद चलिए अब मैट्रिसेज का देखते हैं। तो मैट्रिसेज का क्या है, ये ग्रुप भी है जिसमें matrices and LPP linear programming problem आपको करना होता है। तो मैट्रिसेज का बुक आप दास गुप्ता का लेंगे और एलपीपी का यहाँ पे आप लालजी प्रसाद का, ये बुक दोनों आप लेंगे, उससे आपको फोर क्वेश्चन आता है। क्योंकि मैट्रिसेज का बुक बहुत पतला है और आसान भी है तो ये आप कर लेंगे, लेकिन इसमें भी कुछ थ्योरम्स होते हैं जो आपको करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे मैट्रिसेज एंड इट्स अलजेब्रा ये आपका फर्स्ट टॉपिक है। उसके बाद kinds of matrices, unit matrix, kinds of matrices में यहाँ पे यूनिट मैट्रिक्स, यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको हर्मिशन मैट्रिक्स ट्रांसपोर्ट, यहाँ पे ट्रांसपोर्ट एडजॉइंट और इनवर्स एंड ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस। उसके बाद यहाँ पे नोटेशन ऑफ रैंक मैट्रिक्स, ये आपका वीवीआई है, ठीक है, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आता है। उसके बाद convex set and their properties, LPP problems and their graphic solution, LPP problem से भी आपका क्वेश्चन आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एलपीपी आप बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा और मैट्रिसेस, क्योंकि ये दोनों चैप्टर्स ये दोनों चैप्टर्स जो हैं वो इजी भी है और आप आसानी से कर भी लेंगे। उसके बाद यहाँ पे थ्योरी ऑफ सिंपल, यहाँ पे theory of simplex and method and their simple application, theory of simple यहाँ पे simplex method and their simple application, इससे भी आपको क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो भी टॉपिक है सभी इंपॉर्टेंट है, लेकिन वीवीआई आपका कुछ टॉपिक होता है जिससे निश्चित डेफिनेटली क्वेश्चन आते ही हैं। तो यहाँ पे ग्रुप सी में देखिए, ग्रुप सी में कौन कौन सा चैप्टर है, ट्रिगोनोमेट्री एंड रियल एनालिसिस। तो ट्रिगोनोमेट्री तो बहुत आसान है, आप फॉर्मूला मगअप करके उसके बाद क्वेश्चन कर सकते हैं, और इसका अप्लीकेशन जो होता है वो आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, जिससे आपको टू क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पे De Moivre's theorem and it application, इससे एक क्वेश्चन डेफिनेटली आता है, लेकिन ये हार्ड भी है, आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा खोजता है, ठीक है। तो आपको ज़्यादा ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तभी आपका ये कंप्लीट होगा। उसके बाद complex arguments and hyperbolic function और यहाँ पे जर्गोरिक सीरीज, यहाँ पे आपको ये सब पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद आपका रियल एनालिसिस भी इसमें ही आता है, जिसमें से थ्री क्वेश्चन आस्क होता है। तो थ्री क्वेश्चन पूछता है, तो रियल एनालिसिस का यहाँ पे टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रियल एनालिसिस में टॉपिक है सीक्वेंस एंड देयर कन्वर्जेंस, उसके बाद Cauchy's general principle of convergence, convergent and divergent series of positive terms, उसके बाद कंपेरिजन टेस्ट, उसके बाद चार्लीज रूट टेस्ट, डी यहाँ पे अल्बर्ट्स टेस्ट, उसके बाद alternating series continuity and differentiability of real function of a single real variable and simple यहाँ पे combinatory and discontinue of a function of single variable and their properties. तो यहाँ तक आपको बता दिया गया कि रियल एनालिसिस तक आप ग्रुप सी तक कैसे करेंगे। तो ये सब कुछ, ये थोड़ा पोर्शन आपको हार्ड हो जाएगा रियल एनालिसिस का, क्योंकि इसमें बहुत सारे थ्योरम है, आपको सब प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अब चलिए हम ग्रुप डी में देखते हैं। तो ग्रुप डी में कौन कौन सा चैप्टर है, तो ग्रुप डी में आपका analytical geometry of two dimension है, यहाँ पे टू डी का पढ़ना है, जिसमें से टू क्वेश्चन आता है। उसके बाद ग्रुप ई में आपका analytical geometry of three dimension, जिसमें से यहाँ पे टू क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पे टू डी और थ्री डी आपको सब पढ़ना है, लेकिन यहाँ पे एनालिटिकल ज्योमेट्री लगा हुआ है, तो ये थोड़ा हार्ड हो जाता है, क्योंकि टू डी और थ्री डी आप पहले भी पढ़ चुके हैं, तो आप लोग इसे इजी वे में समझ सकते हैं अगर आपने टू डी और थ्री डी पढ़ा है तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग इसका टॉपिक देख लीजिएगा कौन कौन सा टॉपिक है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अगर चाहते हैं कि टॉपिक भी बता दूं तो सिस्टम ऑफ सर्कल, यहाँ पे कोएक्सियल सर्कल, उसके बाद general equation of second degree and its reduction to standard form of parabola, ellipse and hyperbola, equation of tangent and normals for general equation and their form in case of particular coins, ठीक है। तो ये आपका ग्रुप डी का टॉपिक हो गया। उसके बाद ग्रुप ई में देखिए आपका analytical geometry of three dimension में आपका टू क्वेश्चन पूछता है, relation and notion between different system of coordinates, उसके बाद direction cosine angle between two straight line, equation of planes and straight line, condition for coplanarity of straight lines. तो ये आपका कंप्लीट हो गया। तो syllabus के बारे में आपको डिटेल में बता दिया गया। आप लोग यहाँ से चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और चाहे तो आप नोट भी कर लीजिए, नोट कर लीजिएगा तो बेटर रहेगा, या फिर आप खरीद सकते हैं इसका। तो syllabus आपका पूरा डिटेल में हो गया। अब आपको ये इसके क्लासेस चाहिए तो आप लोग प्लीज़ कमेंट कीजिए। आपको subsidiary के भी ऑनलाइन क्लासेस यूट्यूब पे ही इसी चैनल पे आपको मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद आप लोग का बहुत सारे फिजिक्स ऑनर्स में कमेंट आ रहा था कि क्ला-, क्या क्लासेस चलेंगे, तो यहाँ पे सॉरी Math Honours का, तो Math Honours का, General का और subsidiary, ये तीनों के क्लासेस चलेंगे और उसमें आपको टॉपिक बता दिया जाएगा कि कौन सा टॉपिक ऑनर्स वालों को पढ़ना है, कौन सा टॉपिक यहाँ पे General या subsidiary वालों को पढ़ना है। साथ में आपको ये भी बताया जाएगा कि कहाँ से क्वेश्चन आता है, कौन से टॉपिक वीवीआई है, वो आपको पढ़ाते टाइम वीवीआई क्वेश्चन आपको लिखा दिया जाएगा, ठीक है। तो thank you for watching this video and last में फिर से अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि हम लोग का भी मोटिवेशन बना रहे और नेक्स्ट वीडियो आपका आता रहे। Thank you.